आप सभी को मेरा नमस्कार तो दोस्तो आज मैं आपके लिए इस वीडियो में बेकुर्ण चतुर्दर्सी की व्रत कथा लेकर आए हूँ तो प्रेम से बोलिए भगवान विस्नु जी की जे हो दोस्तो बेकुर्ण चतुर्दर्सी सावन माहा के सुकल पक्स की चतुर्ती दिप्ती को मनाए जाती है इस दिन बगवान विस्नु जी और भगवान भोले नाप की पूजा एक साथ करते हैं बेकुन चतुर्दसी को हरी हर यानी सीरी हरी और महादेव जी की पूजा का विदान है जो भी वेक्ती बेकुन चतुर्दसी को भगवान विश्नु जी की पूजा करता है उसे स्वर्ख की प्राप्ति होती है जीवन के अंत समय में उसे भगवान विश्नु जी के धां बेकु उसनु देवादी देव महादेव जी का पूजन करने के लिए कासी आये। यहाँ उन्होंने मनीकणी का घाट पर इसनान किया और फिर एक हजार स्वन कमलों के पुस्पो भोले नात को उपासना करने का संकल्प लिया। सिरी हरी ने कासीप में सिवलिंका अभी से किया और विदी विदान से पूजा करने लगे। तो सिव जी ने उनकी परिक्षा लेने के लिए एक स्वन पुस्प कम कर दिया। भगवान विश्णु जी को पुन्री काक्स और कमल नयन भी कहा जाता है। ऐसे में पुस्प की कमी होने पर विश्णु जी ने अपने कमल समान नयन समर्पित करने लगे। सिरी नारायन की भगती से पर्शन होकर सिव वहां परगट हुए। उसी दिन सावन सुकल की चतूरदसी थी भोले नात बोले आसे यहती थी बेखुण चतूरदसी कहलाएगी। इस दिन जो विवर्थ पूर्ण शर्दा के साथ पहले आपका यानि विश्णु जी का पूजन करेगा। उससे बेखुण में इस्तान प्राप्थ होगा। भगवान भोले नात ने इसी दिन करोडो सूरी की क्रांती की समान वाला सुदरसंचकर सिरी हरी को परदान किया था। एक और मानेता के अनुसार सिरी हरी ने इस दिन जै विजे को स्वर्ग की द्वार खुले रखने का आदेश भी दिया था। मानेता है कि पर्थवी लोग पर रहने वाले प्राणी को इस दिन वर्थ और जगत के पालन हार की पूजा करने से म्युत्यू के बाद यमलोग की पीडा नहीं सेहनी पड़ती उसे मोक्स की प्राप्ती होती है। उसे चोगदा हजार पाप कर्मों से मुप्ती मिल जाती है। अब है बेकुन चतूर दसी की उपाए। बेकुन चतूर दसी के दिन आप भगवान विश्नु जी और भगवान सीव जी दोनों की पूजा करे। साती इस दिन आप भगवान विश्नु जी को भेल पत्र भी चड़ाए। और भगवान सीव जी को तूलसी की पत्ती अरपित करे। सिर्फ यह चीज आज ही के दिन हो अरपित करने वाला विदान है। ऐसा करने से आपके जीवन के सारे कश्ट कम हो जाएंगे। और आपकी सारी मनों कामनाय पूर्ण होगी। मानेता है कि इस दिन भगवान विश्नु जी ने सिव जी के परशन करने के लिए कासी में गंगा घाट के टट पर दीव परजल्वित किया था। इस दिन जो भी संद्याकाल के समय तिर्थ घाटों पर पवित्र नदी के समान दीबदान करता है। उस पर महादेव सहीद भगवान विश्नु जी की अरपार करपा बरस्ती है। और उसका जीवन दीब की तरह परकासित होता है। इस दिन माना जाता है कि जो भी मनुसे भगवान विश्नु जी के नियमत एक हजार कमल पुष्व उनको अरपित करता है। और उनकी मंत्र का जाप करते हुए उन्हें पुष्व अरपित करता है। उसके लिए बेखुन की द्वार सदे भी खुल जाते हैं। और जीवन भरू से अपार सुक मिलता है। महामित्यु जेज मंत्र का जाप 108 बार करे। और भगवान विश्नु जी का ससर नाम का जपाट करे। तो ये थी बेकुण चतुर दसी की संपूर्ण जानकारी। आज का वीडियो आपको कैसा लगा। आप हमें कमेंट बुक्स में बताईए। साथ ही अपने दोस्तों रिस्तेदारों को इसे ज्यादा से ज्यादा सेर करे। कहानी सुनने वाले, हुकारा भरने वाले, सबी की भगवान भोले नात। और भगवान विश्नु जी सारी मनों कामनाई पून करे। जो प्रेम से बोली भगवान विश्नु जी और भोले नात की जेहो।